नमस्कार, मैं आकाश दत्त द Fourth Column से। आज मेरे साथ मौजूद हैं हिंदी साहित्य के एक जाने माने हस्ती श्री प्रेम भारद्वाज ज्ञान भिक्षु जी। ज्ञान भिक्षु जी एक जाने माने कवि तो हैं ही, और साथ ही साथ ये रेडियो कार्यक्रम, हिंदी सिनेमा से कहानी लेखन एवं देश विदेश में होने वाले साहित्य सम्मेलनों में हिस्सा भी ले चुके हैं और राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय सम्मानों से नवाजा भी जा चुका है। सर, स्वागत है आपका हमारे इस शो में।
नमस्कार।
सर, मैं आपसे पहला सवाल जो पूछना चाहता हूँ वो ये है कि आपका नाम प्रेम भारद्वाज ज्ञान भिक्षु जी है। ज्ञान भिक्षु का क्या अर्थ है?
आ, मैं तो पहले आपके चैनल के सुनने और देखने वालों का धन्यवाद करूँगा कि आप हमें अपने चैनल के माध्यम से इस बात को ले जा रहे हैं। जहाँ तक मेरे नाम के साथ ज्ञान भिक्षु जुड़ा हुआ है और मुझे लोग अब प्रेम भारद्वाज का ज्ञान भिक्षु जी कहते हैं, उसके पीछे बहुत साल पहले एक मन में इच्छा आई कि अगर हम ज्ञान की प्राप्ति में लगे हैं और विभिन्न प्रकार की किताबें लिखते हैं, मैं हिंदी में, इंग्लिश में और कई भाषाओं में लिख रहा हूँ, तो आखिर एक समय आएगा जब आपको लोग पूछेंगे कि इतना सब कुछ लेने के बाद, ज्ञान प्राप्त करने के बाद आपकी स्थिति क्या है। तो कभी भी ऐसी स्थिति ना आए कि मुझे ऐसा लगे कि मैं बहुत बड़ा ज्ञानी हो गया हूँ। तो मैंने अपने नाम के आगे प्रारंभ में ही ज्ञान भिक्षु लगवा दिया कि ज़िंदगी ख़त्म हो जाती है मगर ज्ञान कभी ख़त्म नहीं होता। तो आप अगर कभी किसी से कुछ मांग भी रहे हो, किससे इच्छा रखते हो, तो ज्ञान प्राप्त करने की इच्छा रखो। तो इसलिए ज्ञान भिक्षु।
तो ज्ञान भिक्षु आपका एक तरीके से पेन नेम भी है क्या सर?
हाँ, लोग मुझे मंचों पर ज्ञान भिक्षु जी कह करके बोलते हैं तो मुझे खुशी होती है। और किसी ने ऐसा प्रश्न भी किया था कि आप ज्ञान भिक्षु क्यों लिखवाते हैं, आप तो कई सब्जेक्टों में बहुत अच्छी तरह से बोलते हैं, समझते हैं। मगर मैंने कहा ज्ञान कोई सब्जेक्ट नहीं होता, ज्ञान एक विषय नहीं होता, ज्ञान एक पूरे विश्व ब्रह्मांड का एक स्वरूप में से एक छोटा सा हिस्सा ऐसा है कि अगर आप जरा सा कुछ किसी सब्जेक्ट के बारे में जानते हो तो आप और मैं ऐसा समझने लग जाते हैं हम ज्ञानी हैं। तो आप और मैं, मतलब खास करके मैं ऐसा ना समझूं कि मैं ज्ञानी हो गया हूँ, तो मुझे रोज़ याद रहता है कि मैं एक भिक्षु भी हूँ, वो भी ज्ञान का। कभी मुझे गलती ना हो, अहम ना हो, दम्भ ना हो, इसलिए ज्ञान भिक्षु नाम लिखवाना पसंद किया।
सर, मॉस्को में होने वाले ये भी एक जो नाइन्थ इंटरनेशनल साहित्य एवं संस्कृति का जो सम्मेलन है, इसके बारे में आप हमें कुछ बताइए।
जी ज़रूर। आज आपने विशेष रूप से आज का साक्षात्कार रखा, जिसका विषय आपने मास्को में अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन जो हो रहा है हिंदी का, उस पे विषय पे, तो मैं बड़ी खुशी है आपसे अपनी ये जानकारी साझा करते हुए।
कि अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर मैं अभी अभी कुछ चार दिन पहले की बात है, मैं अमेरिका से न्यू जर्सी में एक भव्य कार्यक्रम हुआ था, उससे लौटा हूँ और वहाँ पे मुझे अंतर्राष्ट्रीय हिंदी समिति की ओर से और बहुत सारे कार्यक्रम में वहाँ पे हिस्सा लेने का मौका मिला। मुझे वहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय सम्मान भी मिला और पंडित तिलक राज शर्मा जी मेमोरियल की तरफ से मुझे अंतर्राष्ट्रीय हिंदी सृजन पदक अवार्ड भी मिला। तो बड़ी खुशी होती है कि ऐसे अंतर्राष्ट्रीय मंचों पे बुलाया जाता है। आज मौका है, पाँच तारीख को मुझे जाना है मास्को, सात तारीख को वहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय काव्य उत्सव होगा। वैसे तो बहुत सारे कार्यक्रम हैं उसमें, मगर मुझे सौभाग्य मिला है कि अंतर्राष्ट्रीय काव्य उत्सव में मुख्य अतिथि बनने का। और हमारे बीच में हमारे इस सारे कार्यक्रम की अध्यक्षता आदरणीय हमारे जो वरिष्ठ साहित्यकार हैं आदरणीय हरीश नवल जी, वो हमारे साथ होंगे। और इस पूरे कार्यक्रम को जो संयोजन कर रहे हैं डॉक्टर आशीष कांदवे, ये वो सारी साहित्यकारों को वहाँ लेके जा रहे हैं। तो मैं उनका भी धन्यवाद करता हूँ, उन्होंने हमें आमंत्रित किया और हमें वहाँ वो मंच दे रहे हैं। तो हिंदी साहित्य के लिए काम करने का कुछ मौका मिलेगा, हिंदी के लिए विशेष करके कुछ करने का मौका मिलेगा। और वो अलग बात है कि मैं, मेरी वहाँ दो किताबों का विमोचन होना है। आ, एक किताब हिंदी गज़ल संग्रह है जिसका नाम है लोग क्या कहेंगे, और दूसरा विषय अलग है, वो अंग्रेजी में मेरी एक पुस्तक है, उसका नाम है वॉइस टू सक्सेस। उस हाँ वो, वो उसका भी वहाँ विमोचन होना है। तो मेरे लिए बहुत ही अच्छा अवसर है कि मैं अंतर्राष्ट्रीय मंच पे अपनी दोनों पुस्तकें भी विमोचित करा पाऊँगा। मगर सबसे बड़ा लक्ष्य ये था कि हिंदी को हम अपने विभिन्न क्षेत्रों में विश्व के हर कोने में ले जा करके हिंदी पे चर्चा रखें, परिचर्चा करें और लोगों से एक दूसरे के संवाद की भाषा में हिंदी आए। तो मेरा ये लक्ष्य भी है और मैं उसका आज हिस्सा बनने जा रहा हूँ मास्को में। तो मैं आभार कर, व्यक्त करता हूँ आपके चैनल का कि आप इस माध्यम, इसको भी अपने माध्यम से इस बात को आप दिखाएंगे।
सर क्या क्या इवेंट होने वाले हैं मॉस्को में? क्या क्या इवेंट्स होंगे? किस तरीके से होगा?
देखिए, सबसे पहली बात उस सम्मेलन का नाम है साहित्यिक और काव्य सम्मेलन। तो इसका मतलब है कि साहित्य पे चर्चा होगी, साहित्य पे विमर्श होगा, हिंदी पर विशेष करके, और साहित्य अंग्रेजी का भी हो सकता है और विषय भी हो सकते हैं, परंतु कल्चरल प्रोग्राम वहाँ पे कथक होने का एक प्रोग्राम है। इसके अलावा कला और संस्कृति के भी कई कार्यक्रम होंगे, चित्रकलाओं की प्रदर्शनी भी वहाँ होने जा रही। हमारे बड़े बड़े उसमें जो चित्रकार है वो हमारे साथ वहाँ होंगे। वो अपने वहाँ कला प्रदर्शनी का प्रदर्शन करेंगे। पिछले साल हम इसी प्रकार से इटली में और स्विट्ज़रलैंड में कला प्रदर्शनी और काव्य सम्मेलन करके आए हैं। तो मेरे को उम्मीद है ऐसा ही कुछ वहाँ पे भी होगा।
आप बता सकते हैं कि कितनी कंट्रीज़ इस इवेंट में पार्टिसिपेट कर रही हैं?
इसमें बहुत कंट्री के लोग आएँगे। अभी हम हिंदुस्तान को रिप्रेजेंट कर रहे हैं और हिंदुस्तान से बहुत लोग जा रहे हैं यहाँ से। तो अब कितनी कंट्री के लोग आएँगे तो वहाँ जाके पता चलेगा। मगर मैं ये जानता हूँ कि बहुत सारे देश के हमारे हिंदी प्रेमियों को वहाँ बुलाया गया है। वो लोग कनाडा से, अमेरिका से और बहुत बेल्जियम, ऐसे बहुत सारी जगह से लोग आते हैं।
सर आपकी जो एक बुक पुस्तक है जिसका लोकार्पण होना है अभी वहाँ पर लोग क्या कहेंगे? अगर उसकी कुछ गज़ल आप बता सकें हमारे व्यूअर्स के लिए।
आप उसकी गज़ल भी बताऊंगा और मैं मैंने एक कविता, उसमें बहुत सारी गज़लें हैं, मगर एक कविता मैंने वक्त पे लिखी है।
जी जी।
तो वो मैं समझता हूँ कि वो सभी के लिए है और वो कविता जब आप लोगों तक आएगी तो आपको अच्छा लगेगा। कविता के बोल इस तरीके से हैं कि वक्त वो सह है, वक्त वो सह है जिसे रोकना मुमकिन नहीं, वक्त वो सह है जिसे रोकना मुमकिन नहीं, हाथ मलते जाइए या साथ चलते जाइए। वक्त की बात हो रही है। वक्त वो सह है जिसे रोकना मुमकिन नहीं, हाथ मलते जाइए या फिर साथ चलते जाइए। तूफान को जो टहनियां देती नहीं है रास्ता, तूफान को जो टहनियां देती नहीं है रास्ता, बट वृक्ष भी जड़ से उखड़ जाते हैं वो। वक्त की बात कर रहा हूं मैं। अगली पंक्ति है, जब कभी लगने लगे, जब कभी लगने लगे मैं बड़ी हम तुम से है, जब कभी लगने लगे मैं बड़ी हम तुम से है, तो समझ लीजिए तुम्हारा वक्त अब जाने को है, तो समझ लीजिए तुम्हारा वक्त अब जाने को है। एक पंक्ति और सुनाता हूं इसमें से कि वक्त को जाने से पहले आजमाना चाहिए, वक्त को जाने से पहले आजमाना चाहिए, वरना तुम्हें आजमाएगा वक्त चले जाने के बाद, वरना तुम्हें आजमाएगा वक्त चले जाने के बाद। और अंतिम दो बंद और हैं, अगर आप कहें तो वो भी सुनाऊं।
जी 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 सर।
वक्त अच्छा हो, वक्त अच्छा हो तो सब में बांट देना चाहिए, वक्त अच्छा हो तो सब में बांट देना चाहिए, ये वो सह है लौट के नहीं आती है फिर जाने के बाद, ये वो सह है लौट के नहीं आती है जाने के बाद। और अंतिम बंद सुने आप, कितनी कटी कितनी रही लगाते रहो ज़िंदगी भर हिसाब। कितनी कटी कितनी रही लगाते रहो ज़िंदगी भर हिसाब। एक दिन ये वक्त ही बेवक्त लेकर जाएगा। एक दिन ये वक्त ही बेवक्त लेकर जाएगा। वक्त की, वक्त वो सह है जिसे रोकना मुमकिन नहीं। हाथ मलते जाइए या फिर साथ चलते जाइए।
बहुत बढ़िया सर।
शुक्रिया।
सर लिखने की प्रेरणा कहाँ से मिली आपको? कब से लिख रहे हैं आप?
आ, मैं इस सवाल का कम से कम 200 बार जवाब दे चुका हूँ मगर मैं अभी आपको भी देता हूँ। देखिए प्रेरणा लिखने की मिलती है ये मैं मानता हूँ मगर आप लेखक तब बनते हैं जब आप या तो बॉर्न लेखक होते हैं या कहीं कुछ आपके अंदर पहले से होता है। आप प्रयोग करने से लेखक नहीं बनोगे। तो मैं जब पंद्रह सोलह साल का था तब कभी ऐसे लिखता था तो लोग शायद उसको इतना गंभीरता से नहीं लेते थे। मगर जब कुछ लिखने लग जाओ आप तो बड़ी चुनौतियाँ सामने आती हैं क्योंकि साहित्य लिखना इतना सरल नहीं है। आपको कुछ ऐसा लिखना होगा जो सार्थक होगा, जो लोगों को जोड़ता होगा, लोगों को लगता होगा हाँ मेरे साथ हुआ है। तो मैंने बहुत बार लिखा, जैसे आप युवा हैं, आज इतना बड़ा प्रयोजन पे आप काम कर रहे हैं, तो ऐसे ही मैंने प्रेरणादायी कुछ कविताएँ लिखी, उनमें से एक पंक्ति आपको भेंट करता हूँ कि एक कदम बढ़कर के देखो मंजिलें भी बस यही हैं, एक कदम बढ़कर के देखो मंजिलें भी बस यही हैं, जीतने वाला ये सोचे हारने को कुछ नहीं है। तो हारने को कुछ नहीं है का मतलब ये मेरी जीवन का संघर्ष था। जब जब मुझे लोगों ने कहा कि तुम कुछ नहीं कर सकते तो मैंने वो ज़रूर किया, फिर मैंने वही किया। जब जब चुनौतियां आई लोगों ने मुझे कहा कि आप तो रहने दो, फिर मैंने समझा कि अब यही मकसद बन जाएगा। तो ऐसा कुछ मोड़ ज़िंदगी में आए। आपने प्रश्न मूल रूप से ये किया कि आपको प्रेरणा कहाँ से मिली। मुझे जीवन से प्रेरणा मिली, ज़िंदगी ने प्रेरणा दी, हर लम्हों ने प्रेरणा दी। ज़िंदगी संघर्ष थी, संघर्ष ने प्रेरणा दी। ज़िंदगी में इतना अच्छा नहीं था जो तुम्हें दिख रहा है, तो वो अच्छा नहीं था, उसने प्रेरणा दी, कमियों ने प्रेरणा दी। तो बस यहाँ से कविताएं निकलती चली गई और मैंने कोई इश्क मुश्क पे कविता नहीं लिखी है लगभग।
मैंने ज़िंदगी पे कविता लिखी, मैंने उस हर पल पे कविता लिखी जहाँ जीवन निष्ठुर था, तो एक कविता निकल आई।
सर आपने अभी अपनी बात में एक चीज़ बोली कि साहित्य कोई बचपन से आपने लिखना शुरू किया। मैं आपको बता रहा हूँ क्योंकि आपकी इस बात से मैं इसलिए इतना रिलेट कर पा रहा हूँ क्योंकि मैं भी कभी नहीं लिखता था। मैंने भी मैंने तो बहुत बाद में लिखना शुरू किया। मैं भी गलती से थोड़ी बहुत गज़लें ऐसे थोड़ी बहुत कविताएँ लिख लेता हूँ।
आप ज़रूर लिखें, मैं बताता हूँ, मुझे आपकी बात भावना समझ में आ गई। मैंने ये प्रसंग तो बहुत बार डिस्कशन कर लिया है, मगर मैं अब बार बार उसको नहीं कहूँगा।
जी जी।
मगर कोई बहुत बड़े साहित्यकार थे, उनके पास मैं कविता लेके चला गया
जी जी।
और मैंने कहा सर मैं भी लिखता हूँ, जबकि वो बहुत बड़े साहित्यकार थे और उनका नाम बोलना ही बहुत बड़ी बात है।
जी जी जी।
तो उन्होंने उस समय कहा कि अभी तो दाढ़ी मूछ भी नहीं आई है, तो अभी आप किस चक्कर में पड़ गए, पहले ज़िंदगी देखो तो समझ समझ में आएगी कविता लिखना।
जी जी।
पर उनकी एक बात ने मुझे, उन्होंने इतना कहा कि मगर मैं आपके हौसलों की दाद देता हूँ। बस उनका इतना कहना था, तो मैंने अगले पल एक कविता लिखी, हौसले।
ओके।
और वो आज कविता आप पे सूट कर रही है, जब आप कह रहे हो कि आप भी प्रयास करते हो।
मैंने मैं प्रयास करता हूँ।
हाँ, प्रयास करते हैं। तो वो एक कविता थी, उन्होंने इतना कहा था मुझे, आ, आपके हौसलों की दाद देता हूँ कि इतनी सी उम्र में आप मेरे पास आकर के ये कह रहे हो कि मैं भी कविता लिखता हूँ।
जी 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 जी।
तो मैं उम्र में चौदह पंद्रह साल का था, तो मैंने उस समय वो कविता लिखी थी। आज मैं मानता हूँ कि मैंने अगर हज़ारों मंच पे प्रोग्राम दिए हैं तो लगभग जो जाने माने मंच हैं उन्होंने अवश्य ये कहा है कि हौसले एक बार फिर सुना दो।
जी सर।
तो दो पंक्तियाँ उसकी, आज आपको प्रेरित करें तो अच्छा लगेगा कि हौसले रख बुलंदी पर तमन्नाएं जवां होंगी, हौसले रख बुलंदी पर तमन्नाएं जवां होंगी, जो कल थी आसमानों पर वो शायद कल यहाँ होगी, न कर मायूस यूँ दिल को अंधेरे की वजह होगी, जिन्होंने रात देखी है उन्हीं की कल सुबह होगी।
हाँ सर।
तो ये प्रेरणा मिली। आपने कहा कि कविता की प्रेरणा कौन देता है? वक्त देता है, समय देता है, लोग देते हैं। हमारे इर्द गिर्द बहुत सारे किरदार हैं जो आपको या तो कविता लिखने को प्रेरित करते हैं या वो काम करने को प्रेरित करते हैं।
या वो काम सर कौन से विषय है मतलब आप बता चुके हैं कि ज़िंदगी पे आप ज़्यादा लिखते हो लेकिन फिर भी ऐसी कोई कविता जो आपके दिल के बहुत ज़्यादा करीब हो या कौन कोई एक ऐसा विषय ज़िंदगी से हट के?
देखिए, जब मैंने कहा कि मैं इश्क मुश्क पे कम लिखता हूँ, मतलब इस पे बहुत सारी कविता लिखी जाती हैं, अपनी प्रेमिका के गालों पे, उसके बालों पे कविता लिखते हैं लोग।
जी जी।
शायद मैं ऐसी कविता बहुत ज़्यादा नहीं लिखता हूँ।
जी।
मैं लिखता हूँ मगर उसमें भी कुछ ना कुछ ह्यूमर होना चाहिए, मगर ये नहीं होना चाहिए कि मात्र वो एक प्रेमी और प्रेमिका के लिए लिखा गया है।
जी जी ज़रूर।
मेरी जब भी कोई कविता उठाओगे और देखोगे तो आपको लगेगा कि अरे ये तो फिर मेरी ही बात कर दी उन्होंने सर। हाँ तब मुझे मज़ा आता है। तो अब आपने कहा कि आ, किस विधा में मतलब कितनी विधाएँ हैं कैसे कैसी कविताएँ लिखते हैं ये पूछा ना आपने। देखिए मैं श्रृंगार पे कविता लिखता हूँ पर श्रृंगार में भी जीवन का आकार होता है। श्रृंगार में पत्नी और प्रेमिका नहीं होती है। अगर पत्नी और प्रेमिका उसमें पात्र होती है तो अंत में उसमें कुछ एक एक संदेश होता है। मात्र मात्र हंसाने के लिए या मात्र चुटकुले सुनाने के लिए मैं कविता नहीं लिख पाता हूँ। मैंने एक बहुत बड़ी हमारी हमारे देश की बहुत बड़ी एक ऑफिसर हुई, उनको बहुत नाम मिला। तो एक ज़माने में उनसे मैं प्रभावित हुआ, वो बहुत एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल पे बड़ा काम कर चुकी हैं। तो उनको देख कर के मुझे लगा कि स्त्री को ऐसे होना चाहिए। तो मैंने एक कविता लिखी थी कि मेहंदी रचे हो हाथ तो किस काम के मेरे, मेहंदी रचे हो हाथ तो किस काम के मेरे, जलाने हो अपने हाथ तो मेरे साथ चलो तुम। उसी में मैंने उसको समर्पित करते हुए क्या कहा था, कीचड़ उछालती इस दुनिया में पाक दामन को है रखना, कीचड़ उछालती इस दुनिया में पाक दामन को है रखना, बचकर निकल सको तो मेरे साथ चलो तुम, बचकर निकल सको तो मेरे साथ चलो तुम। तो अब है तो इसमें पात्र महिला, मगर मैंने कहा है कि अगर आप मैदान में आ गई हैं, महिलाएँ आज बराबर की हिस्सेदार है, जब वो बराबर की हिस्सेदारी करती हैं तो उनके लिए कुछ संदेश है कि मेहंदी रचे हो हाथ तो किस काम के मेरे, जलाने हो अपने हाथ तो मेरे साथ चलो तुम। और कीचड़ उछालती इस दुनिया में पाक दामन को है रखना, मुश्किल है दुनिया में काम करना। तो उसमें ये कविता आ जाती है कि कीचड़ उछालती दुनिया में पाक दामन को है रखना, बचकर निकल सको तो मेरे साथ चलो तुम। और अंतिम, बहुत सारी लंबी कविता, मगर अंतिम बंद सुनेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि वो जो रोमांस था वो नीचे आके आपने ह्यूमर में आ गया। वो क्या है? चींटी की तरह शिखर से गिराएगी ये दुनिया, चींटी की तरह शिखर से गिराएगी ये दुनिया, गिरकर संभल सको तो मेरे साथ चलो तुम। तो कविता लिखता हूँ, श्रृंगार भी होगा, रोमान, रोमा, रोमानियत भी होगी, पात्रों का अंदाज़ा लगाना उस समय मुश्किल हो जाएगा, मगर उसका अंत जब देखेंगे आप तो आपको लगेगा कि अंतर्भाव में बहुत कुछ था कवि के और वो एक संदेश दे गया।
सर जैसा आपने बताया कि आप श्रृंगार लिखते हैं मतलब हमारे व्यूअर्स बहुत सारे ऐसे होंगे जो जिनको पोइट्रीज में या इन सारी चीज़ों के बारे में लिखना या उभर रहे होंगे तो उनको आप अगर एक साहित्यकार से अच्छा कोई बता सकता है कि किस कितने रस होते हैं कितने जैसे
देखिए विभिन्न रस होते हैं, आपके रसों की तो भरमार पड़ी हुई है, पर आप रसों के हिसाब से कविता लिखने लग जाएँ तो लिख नहीं पाओगे। स्वाभाविक तौर पे क्या कविता है वो कविता है, वरना आप आजकल देखेंगे लोग कथा की तरह कविता लिख रहे हैं, वो भी कविता है। मैं उसकी निंदा नहीं करता, मगर मैं ये कहता हूँ कि कम से कम छंदों में हो, चलो स्वच्छंद में हो, आ, कम से कम उसकी कुछ मर्यादा रख लो। आ, दोहा लिखना हो, चौपाई लिखना हो, आ, कुछ भी लिखना हो। आजकल तो हाइकू का दौर चल रहा है, तीन लाइन लिखते हैं ख़त्म हो गई कविता। कुछ भी लिखते हो सार्थक लिखो। मैंने कहा और आपको समझ में आ गई वो कविता है। मैं बकबकाता रहा, एक घंटे से कुछ गाता रहा, आप सो गए, वो कविता नहीं थी। कविता नहीं हो सकती। कविता वो होती है जो जागरण के लिए बनाई जाती है। कविता वो होती है जो लोगों को अंतर्मन से बाहर निकालने के लिए बनाई जाती है। तो हमारे जो बड़े शीर्ष कवि हैं उनका नाम क्यों है? क्योंकि वो ऐसा कुछ लिखते थे जो हमेशा कालजयी रहा। उन्होंने ऐसा कुछ नहीं लिखा जिसे आप अभी तो पढ़े हैं, पर मुझे नहीं लगता कि दो दो घंटे बाद खुद आपको अपनी कविता याद है। तो उस कविता को ना लिखो, ज़रूरी नहीं है। लिखो तो कुछ अच्छा लिखो, कुछ गुदगुदा जाए लोगों को, कुछ लोगों तक पहुंच जाए।
सर आप अपने अगर पाठकों के कुछ कहना चाहेंगे, कोई संदेश?
मैं तो बस अपने पाठकों को धन्यवाद करता हूँ। मैं विगत कई सालों से किताबें लिख रहा हूँ, लगातार मेरी किताबें आ रही हैं और अभी भी दो किताबों का विमोचन मास्को में करने जा रहा हूँ। मैं तब तक लिखता रहूँगा और मैं तब तक लिखूँगा जब तक मुझे प्रकाशक ये कहेगा कि भाई आप अब छोड़ दीजिए <laughs> ठीक है। मगर मुझे ऐसा लगता है कि अभी मुझे बताया मुझे हमारे डायमंड के जो डायमंड बुक्स से मेरी किताबें आती हैं, उनके जो मालिक हैं आदरणीय वर्मा जी ने कहा कि भारद्वाज जी आपकी अगली किताबों का मटेरियल जमा कराइए जल्दी। तो उससे समाज समझ में आता है कि जो हम लिख रहे हैं वो सार्थक है और कहीं लोगों तक पहुंच रहा है।
सर हमारे लिए आपने अपना टाइट शेड्यूल से एक समय निकाला, उसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।
मेरा सौभाग्य है कि मैं आपके चैनल और आपके माध्यम से एक तो अंतर्राष्ट्रीय यात्रा पे जा रहा हूँ और हिंदी की सेवा के लिए एक कार्यक्रम में जा रहा हूँ जिसका आयोजन सात तारीख को मास्को में होने जा रहा है। मैं आपके चैनल का और आपका इसलिए धन्यवाद करता हूँ कि आपने मुझे मौका दिया कि मैं अपनी बात को और हिंदी की बात को आपके चैनल के माध्यम से आपके व्यूअर्स तक रखूँ। बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका।